नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विकास है और आप EXAMNITI का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वीडियो में बात करेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के बारे में, तो ध्यान से देखिएगा इस पूरे वीडियो को। अगर आपको इस वीडियो का PDF चाहिए तो PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आज का PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज की current affairs अपने पहले क्वेश्चन के साथ। हमारा आज का पहला क्वेश्चन है कि August 2020 में किस संस्थान ने छात्रों के डिजिटल अवतारों के साथ डिजिटल दीक्षांत समारोह का आयोजन किया? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी वाला, यानी कि आईआईटी मुंबई। अभी रिसेंटली आईआईटी मुंबई में छात्रों के डिजिटल अवतारों के साथ डिजिटल दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया था। इस दीक्षांत समारोह के लिए सभी छात्रों का डिजिटल अवतार बनाया गया था और वर्चुअली आयोजित इस दीक्षांत समारोह में जितने भी छात्र थे जिनको कि दीक्षांत समारोह में सम्मानित किया जाना था, जिनको ग्रेजुएशन की जो डिग्री थी वो दी जानी थी, उन सभी छात्रों के यहाँ पर डिजिटल कैरेक्टर बनाए गए थे। तो आप जिस तरीके से यहाँ पर देख पाएंगे कि ये पूरी तरीके से ऐसा लग रहा है कि जो छात्र है वो स्वयं वहाँ पर जो अपना दीक्षांत समारोह है वो अटेंड कर रहा है, लेकिन ये सभी जो है डिजिटल कैरेक्टर बनाए गए थे। जितने भी छा-, छात्र इस समारोह में, इस दीक्षांत समारोह में हिस्सा लेने वाले थे, उन सभी के यहाँ पर जो है डिजिटल कैरेक्टर बनाए गए थे। ये आईआईटी मुंबई का अट्ठावनवां वार्षिक दीक्षांत समारोह था। आप सभी को पता है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से जो छात्र हैं वो यूनिवर्सिटी, कॉलेज, स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, जिसकी वजह से ये जो दीक्षांत समारोह था इसका आयोजन वर्चुअली किया गया था। इस समारोह में साल 2016 में फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार जीतने वाले डंकन हाल्डेन मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित थे। आपको ध्यान होगा कि 2016 में फिजिक्स का जो नोबेल पुरस्कार दिया गया था वो तीन लोगों को दिया गया था, जिसमें कि डेविड थुल्स और माइकल कोस्टरलिट्ज भी शामिल थे। तो यहाँ पर जो डंकन हाल्डेन थे इनको जो है मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया था और इनका भी जो है डिजिटल अवतार बनाया गया था। आईआईटी मुंबई के निदेशक जो हैं उनका नाम है प्रोफेसर सुभाशीष चौधरी। ओके, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकंड है कि निम्नलिखित में से किस बैंक के द्वारा गिग अपॉर्चुनिटीज़ नामक पहल की शुरुआत की गई है। गिग अपॉर्चुनिटीज़ नामक पहल की शुरुआत अभी रिसेंटली एक्सिस बैंक ने की है, यानी कि ऑप्शन ए वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। इस पहल का उद्देश्य एक ये नया भर्ती मॉडल है जिसके द्वारा एक्सिस बैंक अपने लिए स्थायी या अस्थायी जो कर्मचारी है उनको चयनित कर सकता है। तो बेसिकली यहाँ पर एक्सिस बैंक का ये कहना है कि वो जो नई योजनाएं लॉन्च करता है, जो भी नई नई स्कीम लोगों के लिए लॉन्च करता है, उसके लिए उनको बहुत से ऐसे लोगों की भी ज़रूरत भी पड़ती है कि जो लोग अस्थायी तौर पे काम करें, अपने घर से बैठ के काम करें, उनको ब्रांच आने की ज़रूरत ना पड़े। तो ये गिग अपॉर्चुनिटीज़ नाम की जो पहल है वो एक ऐसी ही एक पहल है जिसके द्वारा ये कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये स्थायी या अस्थायी तौर पे नौकरी दें। ठीक है, एक्सिस बैंक की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में है और एमडी और सीईओ हैं इसके अमिताभ चौधरी।
इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीसरे की कि दास व्यापार और उसके उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है। इसका सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि 23 अगस्त को। हर साल 23 अगस्त को दास व्यापार और उसके उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। यहाँ पर मैंने इंग्लिश में भी लिख-, लिखा है, तो आप यहाँ पर से देख पाएंगे। इस दिवस का उद्देश्य दासता से पीड़ित लोगों की, आ, लोगों को याद करना है। बेसिकली इसकी जो शुरुआत हुई थी वो 1971 के दौरान 22 और 23 अगस्त को अमेरिका में जो हैती आंदोलन हुआ था उसके दरमियान की गई थी। हैती आंदोलन के बाद ही अमेरिका में जो दास प्रथा थी उसका कहीं ना कहीं एक तरीके से कह सकते हैं अंत हुआ और यहाँ पर बड़ी पैमाने पर जो है जो दास विरोधी जो गतिविधियाँ थी वो यहाँ पर शुरू हुई थी। ठीक है, यानी कि दासता का अंत जो है ये हैती आंदोलन के बाद ही शुरू हुआ था। तो इसके लिए जितने भी लोगों ने अपनी जान दी इस आंदोलन के दौरान, जितने लोगों ने मेहनत की, उन सभी को जो है याद किया जाता है इस दिन। इसके अलावा 3 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दासता उन्मूलन दिवस मनाया जाता है। अगर आप देखेंगे तो ये बेसिकली दोनों एक जैसे लगते हैं, लेकिन याद रखिएगा कि 2 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय दासता उन्मूलन दिवस मनाया जाता है, जबकि 23 अगस्त को दास व्यापार और उनके उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। अंतर्राष्ट्रीय दासता उन्मूलन वर्ष 2004 को घोषित किया गया था, तो ये भी हमें यहाँ से पता होना चाहिए। दोनों लगभग अप-, एक जैसे सेम है, लेकिन इनमें थोड़ा सा, आ, जो है अंतर है। बेसिकली यहाँ पर, आ, आप उन लोगों को याद करते हो जिन्होंने कि, आ, दा, दा, मतलब दास प्रथा का अंत करने के लिए अपना योगदान दिया, और इस दास उन्मूलन दिवस में आप, आ, जो है, आ, दासता के अंत को लेकर काम करते हो। तो एक में आप दास प्रथा का अंत कर रहे हो और दूसरे में जबकि आप दास प्रथा का अंत करने वालों, कार्य करने वाले लोगों को याद कर रहे हो। ठीक है, तो दास प्रथा का अंत या फिर मतलब दास जो व्यापार था उसका अंत करने वाले लोगों को याद कर रहे हो, तो दोनों ही जो है अलग-अलग यहाँ पर हो जाएंगे। ठीक है, थोड़ा सा अंतर है, आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौथा है कि अगस्त 2020 में अरुणाचल प्रदेश ने किस वर्ष तक सभी को नल का पानी प्रदान करने का लक्ष्य रखा है। इसका सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि 2023 तक। अभी रिसेंटली अरुणाचल प्रदेश सरकार ने ये घोषणा की है कि वो 2023 तक सभी लोगों को नल का पानी प्रदान कर देगा। आपको पता होगा कि, अ, अ, जल जीवन मिशन जो है केंद्र सरकार की एक योजना है जिसकी घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2019 को की थी और इसमें इन्होंने लक्ष्य रखा था कि 2024 तक प्रत्येक ग्रामीण परिवार को पानी का कनेक्शन उपलब्ध करवाएंगे। तो इसी जल जीवन मिशन के तहत अरुणाचल प्रदेश में ये फैसला किया गया है कि 2023 तक ये सभी घरों में नल का पानी पहुंचाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पांचवा है कि अगस्त 2020 में निम्नलिखित में से किसे आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल नहीं किया गया है। अभी recently ICC hall of fame में शामिल नहीं किए गए हैं महेंद्र सिंह धोनी, यानी कि ऑप्शन सी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। आ, यहाँ पर तीन नाम हैं जो आपको याद रखने पड़ेंगे। के बल्लेबाज हैं ज़हीर अब्बास, दक्षिण अफ्रीका के ऑलराउंडर हैं जैक्स कैलिस और ऑस्ट्रेलिया की पूर्व कप्तान हैं लीजा स्टालेकर। ये सभी लोगों को अभी रिसेंटली तीन लोग हैं ये, और इनको आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। ओके, सो ये आप यहाँ से याद रख सकते हैं। भारत से सचिन तेंदुलकर हो गया और रवि शास्त्री हो गया, ये जो है आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल हैं। तो basically ICC hall of fame में उन लोगों को शामिल किया जाता है जिन्होंने क्रिकेट को एक विशिष्ट पहचान देने के लिए अपना उत्कृष्ट योगदान दिया हो। यानी कि अगर सीधे शब्दों में कहें कि ऐसे खिलाड़ी जो लोग बहुत अच्छे जो है खेले और दुनिया भर में क्रिकेट का नाम रोशन किया, ऐसे लोगों को हॉल ऑफ फेम में शामिल किया जाता है। आईसीसी की बात करते हैं तो इसका मुख्यालय दुबई यूएई में है। सीईओ हैं मनु साहनी और अंतरिम चेयरमैन हैं इमरान ख्वाजा। ठीक है, इससे पहले शशांक मनोहर थे चेयरमैन, तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। उसके बाद इमरान ख्वाजा जो है अंतरिम चेयरमैन है आईसीसी के। क्वेश्चन नंबर छठा है कि अगस्त 2020 में निम्नलिखित में से किसने सर्कल इंटरनेट का अधिग्रहण कर लिया है? सो अभी रिसेंटली सर्कल इंटरनेट का अधिग्रहण किया है शेयर चैट ने, यानी कि ऑप्शन डी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। ये आपको यहाँ से ध्यान रखना होगा। अगर आप लोग शेयर चैट के बारे में जानते होंगे, आ, या अगर हम ये सर्कल इंटरनेट की बात करते हैं तो आप में से कई लोगों ने इसका नाम पहली बार सुना होगा। 2018 में आईआईटी के तीन छात्रों ने इसकी स्थापना की थी, की थी। तीनों के नाम मैंने यहाँ पर लिखे हैं, ज़रूरी नहीं यहाँ पर याद रख सको इसको। उचित कुमार, गौरव अग्रवाल और शशांक शेखर, इन तीन लोगों ने जो है आ, आ, सर्कल इंटरनेट की स्थापना की थी 2018 में। ये जो इंटरनेट आ, सर्कल इंटरनेट है ये दूसरी और तीसरी श्रेणी के शहरों में भारतीय भाषाओं के इंटरनेट प्रयोगकर्ताओं के लिए स्थानीय स्तर की ज़रूरी सूचनाएं उपलब्ध करवाती हैं। फिलहाल इनकी मौजूदगी उत्तर प्रदेश, राजस्थान और केरल के 120 से अधिक ज़िलों में है। तो बेसिकली जिस तरीके से न्यूज़ हंट और और भी कई ऐप हैं जो कि आपको लोकल न्यूज़ देते हैं, आपकी एरिया में क्या हो रहा है, वैसे ही ये same to same circle internet भी है जो कि आपकी जो लोकल न्यूज़ है वो आपको देता है। जिन प्रदेशों के नाम, जिन राज्यों के नाम मैंने यहाँ पर लिखे हैं उन राज्यों की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और केरल की। ठीक है, तो हम इन राज्यों के 120 ज़िलों में जो है ये सेवा चलती है इनकी। तो ये लोकल न्यूज़ जो है आपके ज़िले की, आपके एरिया की जो है न्यूज़ ये आपको देंगे। इसके अलावा जो जॉब रिलेटेड और भी कई चीज़ें, इसके अलावा आप इनके जो न्यूज़ आप डाल रखी है इन्होंने उस पर अपना जो है कमेंट भी डाल सकते हैं। तो ये सर्कल इंटरनेट का अधिग्रहण कर लिया है शेयर चैट ने। ठीक है, चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है कि हाल ही में निम्नलिखित में से किस फुटबॉल क्लब ने UEFA champions champions league 2020 जीती है। अभी रिसेंटली UEFA चैंपियंस लीग 2020 किसने जीती है ये हमें यहाँ से बताना है। इसका सही आंसर ऑप्शन बी वाला है, यानी कि बायर्न म्यूनिख ने। अभी रिसेंटली बायर्न म्यूनिख जो कि जर्मनी की टीम है, इसने पेरिस फ्रांस की जो है सेंट जर्मन क्लब को हराकर छठी बार यूईएफए चैंपियंस लीग जीत ली है। यूईएफए चैंपियंस लीग फुटबॉल की सबसे बड़ी लीग में से एक है। तो यहाँ पर आ, पीएसजी भी बोलते हैं पेरिस की जो पैर मतलब पेरिस सेंट जर्मन जो आपका पेरिस की जो फुटबॉल क्लब है उसको, ठीक है, पीएसजी। तो पीएसजी को हराया है म्यूनिक ब्रायन म्यूनिक ने, ठीक है, जो कि जर्मनी की फुटबॉल टीम है। तो आप ये यहाँ से याद रख सकते हो इस चीज़ को, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। बहुत बड़ी चैंपियनशिप होती है ये फुटबॉल की। तो छठी बार जो है जीता है ब्रायन म्यूनिक ने, ठीक है। ब्रायन म्यूनिक ने फाइनल में पेरिस सेंट जर्मन को एक जीरो से हराकर ये खिताब अपने नाम किया है। तो वैसे मैंने जो पहला पॉइंट लिखा है ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप ये याद रख सकते हो। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठवां है कि अगस्त 2020 में निम्नलिखित में से कौन महिला ब्रिटिश ओपन का खिताब जीतकर मेजर टूर्नामेंट जीतने वाली जर्मनी की पहली महिला गोल्फर बन गई हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि सोफिया पोपोव। अभी रिसेंटली सोफिया पोपोव जो कि जर्मनी की हैं, ये ब्रिटिश ओपन का खिताब जीतने वाली जर्मनी की पहली महिला गोल्फर बन गई हैं, ठीक है। जो आपका ये ब्रिटिश ओपन है ये काफ़ी बड़ा खिताब होता है, तो इसको जीतने वाली जो पहली जर्मन की जो पहली जर्मनी की जो पहली महिला गोल्फर हैं उनका नाम ज़रूर याद रखिएगा। इन्होंने अंतिम दौर में आ, ती, आ, तीन अंडर सिक्सटी एट का स्कोर बनाया और इसी दौरान सिक्सटी सेवन का स्कोर बनाया है जैस्मिन सुवानापुरा ने। तो जैस्मिन सुवानापुरा जो है वो दूसरे स्थान पे रही हैं इसमें, ठीक है। तो ये आपको खैर यहाँ पर इम्पोर्टेंट है आपके लिए, ये आप याद रख सकते हो। इंटरेस्टिंग बात यहाँ से ये है कि सोफिया ने इससे पहले कोई भी छोटा जो आपका छोटे छोटे स्तर पर भी जो गोल्फ के जो आ, आ, मतलब टूर्नामेंट होते हैं वो नहीं जीते हैं। तो ये अपने आप में एक थोड़ा सा आश्चर्य की बात है कि इतना बड़ा टूर्नामेंट आखिर में इन्होंने कैसे जीत लिया है, क्योंकि इससे पहले इन्होंने कभी जो है इसके आसपास की जीत भी अर्जित नहीं की थी, ठीक है। तो उसके ऊपर भी काफ़ी बात हो रही है यहाँ पर, तो थोड़ा सा मतलब एक चर्चित विषय भी बन गया है ये कि सोफिया पोपोवा ने कैसे जो है इतना बड़ा खिताब अपने नाम कर लिया है। तो ये आप यहाँ से याद रख सकते हैं, जर्मनी की ये पहली महिला गोल्फर बन गई हैं इतना बड़ा खिताब जीतने वाली, ठीक है। और किसको हरा कर जीता है? तो जैस्मिन सुवानापुरा को हरा कर जीता है, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है कि नुआखाई जोहार किस राज्य का मुख्य उत्सव है? नुआखाई जोहार ये उड़ीसा का मुख्य उत्सव है। वैसे तो ये और भी कई जगहों पर मना देते हैं लोग, लेकिन उड़ीसा में मुख्यतः ये मनाया जाता है। नई फसल के आगमन पर जब चावल की जो नई खेती होती है उसके स्वागत के लिए ये त्यौहार मनाया जाता है। इस बार तेईस अगस्त को ये मनाया गया था, वैसे ये अगस्त से सितंबर के बीच में मनाया जाता है। नुआखाई का नुआ का मतलब होता है नया और खाई का मतलब होता है खाना। कुछ अन्य त्यौहार हैं जो हमसे पूछे जाते हैं एग्जाम में, जैसे कि लोहड़ी की अगर हम बात करते हैं तो ये पंजाब में मनाया जाता है। बिहू की बात करें तो ये असम में मनाते हैं। पोंगल जो है बेसिकली तमिलनाडु में मनाया जाता है, लेकिन इसके अलावा ये इंडोनेशिया वगैरह में भी कई कई मतलब जो है जहाँ पर तमिल संप्रदाय के लोग रहते हैं वो लोग जो है इसको मना देते हैं पोंगल को, ठीक है।
और लेकिन ये तमिलनाडु का है। ओणम की बात करते हैं तो ओणम जो है ये केरल में मनाया जाता है। उड़ीसा में मनाया जाता है नुआखाई जोहार। आ, तो नुआखाई जोहार लिखा होगा या फिर नुआखाई त्यौहार लिखा होगा, बात एक ही है, ठीक है, याद रखना। नुआखाई जोहार कहाँ मनाया जाता है? नुआखाई जोहार उत्सव, तो आप याद रखेंगे उड़ीसा में। अगर आप आपको आ जाता है कि नुआखाई त्यौहार कहाँ मनाया जाता है तो उड़ीसा में, दोनों एक ही चीज़ है। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है, राज्यपाल गणेशी लाल हैं, मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं। अगर हम यहाँ पर मैप में दिखाएं आपको उड़ीसा, तो उड़ीसा की जो सीमा है वो आंध्र प्रदेश से लगी हुई है। इसके अलावा अगर हम यहाँ से देखेंगे तो ये छत्तीसगढ़ से लगती है, झारखंड से लगती है और पश्चिम बंगाल से भी लगी हुई है उड़ीसा की सीमा, ठीक है। तो कितने राज्यों से लगी हुई है? आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और पश्चिम बंगाल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर दसवां है कि भारत में नदी पर बना सबसे लंबा रोपवे किस राज्य में स्थित है? तो सबसे लंबा नदी पर बना हुआ रोपवे भारत में कहाँ पर स्थित है, कौन से राज्य में स्थित है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा एग्जाम के लिए, इस चीज़ को याद रखिएगा। मैं यहीं से बता दे रहा हूँ कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान रखना होगा। असम में बना हुआ है भारत में सबसे लंबा रोपवे, ठीक है। तो बी वाला यहाँ पर सही है, असम में ब्रह्मपुर ब्रह्मपुत्र नदी पर बना हुआ है ये रोपवे, जो कि गुवाहाटी और उत्तरी गुवाहाटी को आपस में जोड़ेगा। इस रोपवे को पूरा होने में करीब ग्यारह साल का समय लगा है। और यहाँ पर मैंने कुछ बेसिक जानकारी आपके लिए लिख दी है। इसमें साठ रुपये जो है एक तरफ जाने का किराया लिया जाएगा और अगर दोनों तरफ जाना चाहता है कोई तो उसको सौ रुपये जो है टिकट लेना पड़ेगा, ठीक है, आने जाने का। इसे बनाने में करीब छप्पन करोड़ रुपए जो है खर्चा आया है। इस प्रोजेक्ट का काम गुवाहाटी मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंट ने दो हज़ार छः में शुरू किया था, ठीक है। हालांकि दो हज़ार उन्नीस में ये कंप्लीट हो चुका था, लेकिन अभी जो है इसकी यहाँ पर शुरुआत की गई है, तो ये आप यहाँ से याद रख सकते हो, ठीक है। बीच में इसका काम जो है कुछ टाइम के लिए रुका भी था। इस रोपवे को, रोपवे की जो लंबाई है वो है 1.86 किलोमीटर, ठीक है। 1.86 किलोमीटर जो है वो इस रोपवे की लंबाई है। तो आप याद रख सकते हो, कुछ न्यूज़पेपर ने 1.9 किलोमीटर लिख दिया है और कुछ ने राउंड फिगर में 2 किलोमीटर लिख दिया है। इसकी जो एग्जैक्ट जो आपकी लंबाई है वो है 1.82 किलोमीटर, ठीक है। तो ये नदी पर बना हुआ सबसे बड़ा रोपवे है भारत का, जो कि असम के ब्रह्मपुत्र नदी पर बना हुआ है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है कि अगस्त 2020 में निम्नलिखित में से कहाँ पर ट्राइब इंडिया शोरूम का उद्घाटन किया गया। अभी रिसेंटली ट्राइब इंडिया शोरूम का उद्घाटन किया गया है मुंबई में, तो ऑप्शन बी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही है। इसका उद्घाटन केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री श्री अर्जुन मुंडा के द्वारा किया गया। तो बेसिकली ये जो ट्राइब्स इंडिया शोरूम है, इसका उद्देश्य यह है कि जो आपके जो हमारे जो जनजातीय लोग हैं, आदिवासी लोग हैं, उनके द्वारा बनाए गए प्रोडक्ट को जो है इन शोरूम में बेचा जाएगा, ठीक है। तो मुंबई में जो है उद्घाटन किया गया है श्री अर्जुन मुंडा जी के द्वारा।
क्वेश्चन नंबर बारहवां है कि निम्नलिखित में से किस देश को अगस्त 2020 में काला सागर में प्राकृतिक गैस का विशाल भंडार मिला है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी वाला, यानी कि तुर्की। अभी रिसेंटली तुर्की को काला सागर में प्राकृतिक गैस का बहुत बड़ा भंडार मिला है। पाकिस्तान के राष्ट्र राष्ट्रपति हैं रेसेप तैयप एर्दोगान। इन्होंने कहा है कि इनको जो गैस भंडार मिला है वो है 320 अरब क्यूबिक मीटर का, ठीक है। इस प्राकृतिक गैस का उत्पादन यहाँ पर जो है 2023 से मतलब जो है यहाँ पर गैस निकालना शुरू हो जाएगा। हालांकि गैस की जो ये मतलब खोज है ये तुर्की के अनुमान से काफ़ी कम है। तुर्की ने इससे कहीं ज़्यादा अनुमान यहाँ पर लगाया था, लेकिन फिर भी 320 अरब क्यूबिक मीटर कम नहीं होता है। तो तुर्की जो है बेसिकली आपका जो पेट्रोलियम है उसके लिए निर्भर रहता है रूस पे। रूस मतलब जो है सबसे ज़्यादा जो है इसको भेजता है पेट्रोलियम। तो अगर यहाँ पर इसके लिए अपनी इसने गैस का भंडार खोज लिया है तो आने वाले टाइम में ये तुर्की की अर्थव्यवस्था के लिए भी काफ़ी अच्छा हो जाएगा और जो इसके जो रूस या फिर जो इराक है उन पे जो है निर्भरता इसकी कम हो जाएगी। तुर्की का ड्रिलिंग सिर्फ फ़तेह है। फ़तेह ने जो है मतलब यहाँ पर ड्रिल किया था, आप कह कह सकते हो खुदाई जो की थी वो जुलाई से शुरू कर दी थी, ठीक है। फ़तेह नाम का जो है ये ड्रिलिंग शिप था और जिस एरिया में ये खोजा गया है, जो ये तेल भंडार खोजा गया उसको नाम दिया गया है टूना वन। जी, ये जो एरिया है ये तुर्की के तट से लगभग 100 नॉटिक मील उत्तर में स्थित है। तुर्की की राजधानी अंकारा है, मुद्रा है यहाँ की लीरा। अगर मैं आपको तुर्की दिखाऊं तो आप यहाँ पर से देखोगे और ये ब्लैक सी में जो है मिला है सबसे बड़ा इसको अभी तक का गैस भंडार। ये मतलब तुर्की का अब तक का सबसे बड़ा गैस भंडार है। तो ये आप यहाँ से याद रख सकते हो, तीन सौ अरब, तीन सौ बीस अरब क्यूबिक मीटर गैस भंडार जो है इसको मिला है तुर्की को ब्लैक सी में, ठीक है। तो आप यहाँ पर से देख पा रहे होंगे ब्लैक सी भी, ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा मैप में भी आपको याद होना चाहिए। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों आपके लिए लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। मैंने आपसे पिछली जो वीडियो थी हमारी उसमें आपको आपके लिए क्वेश्चन दिया था और बोला था कि इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए। तो मैंने आपसे पूछा था कि अगस्त 2020 में आरबीआई ने चेक से होने वाली धोखाधड़ी को रोकने के लिए किस सुविधा की शुरुआत की। तो इसका जो सही आंसर था वो था पॉजिटिव पे, यानी कि ऑप्शन बी वाला यहाँ पर से बिल्कुल सही था, ठीक है। अब बात करते हैं आपके लिए आज के प्रश्न की। इस प्रश्न का उत्तर आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। आपके लिए आज का प्रश्न है कि विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाया जाता है। तो बताइए मुझे कमेंट करके कि विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाते हैं। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद। अगर आपको इसमें कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो आप कमेंट करके मुझे आ, पूछ सकते हैं। आ, विश्व जैव ईंधन को हम इंग्लिश में बोलेंगे वर्ल्ड बायोफ्यूल डे, ठीक है। तो आप बताइए वर्ल्ड बायोफ्यूल डे कब मनाते हैं। So thank you so much, धन्यवाद।